हाई अगरें विलकम बैक मेरी यूट्यूब चैनल नमस्कार दोस्तों मेरी यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है तो दोस्तों आज हम आपको एक एसे लोकेशन पे लेके जाएंगे जहां एक अधूत रहस्य में गुफा वा विचीत्र पत्थरे हैं तो चलिए दोस्तों चलते हैं दोस्तों चत्तिस गड़ के वालोदा बजार जेले से लगभख 70 किलो मीटर की दुरी पर इस्थित बिलाई गड़ ब्लोक से 20 किलो मीटर की दुरी पर पूर्वा अधिसा में अंजन्याग राव में इस्थित है तो यहाँ धनसीर ग्राम पंचायत है जो की ब्लाई गड़ से 8 किलो मीटर की दुरी पर इस्थित है यहाँ से हमें अंजन्याग जाने के लिए लेप्ट साइड लेना होगा तो यहाँ जाता की इस्थित है स्वार अजयाओ कि भेके महात vitamins. कि फृट कहि है तो ऌ-ध में कारत में तहाश फीरिआ देखो दोस्तों रोट में मान में लगा हुआ है जो कि जाकर रिपेरिक हो गया है रोट आधा साइड हुआ है राइड साइड पूरा बचा हुआ है जल से बाड हो जाएगा हो ज़ा ईकाइगा अँद रसकर बीज़ सेखरोड है यह जए शक्षार्ट मेर डिया है जारिहा समूल जारिए करेंगी जा है यह पिजया दिये चाले है कर दिरा यह माँ चाले है, ताम के में जाए है यह है बोड़ा बोड़ा डी का इस्कुल है सस्कीया है इस्कुल बोड़ा सिदा और काउं मार्क पर निकलती है हमें अंजनिया जाना है तो हम राइट साइब ले लेते अंजनिया जाए है अंजनिया जाए है स्क्ष्ट कर दोड़ा यह है यह है यह है यह है यह है यह है प्रसू यहांसे मेले पसाइब ले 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 नहांसे प्रसु यहांसे मेले पसएब ले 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 होगा झाल झाल के लाड़न एढ़न लाड़ verification कर दो दोस्तों यहां से सीधा मत जाएगा यहां से आप ले लिजीगा जाएगा वेखा और चाब बहाईवा जाएगar I दोस्तों यहां तक तो है रोड बट यहां से हम लोगों को पैदार जाना पड़ेगा यहां तक आ गए है यहां तक आ गहे हैं देखे मैं आपनों परोग शचाच में देने रहे हैं कि अज वायं सब्सक्राइब डरों Aah है अटाव क्या था मिवाद आपको क्या है क्या कर रहा है जलो कर दोर अगे थैस्द आपको डेखो नी जो यहां है अले भाइस आप कि योग जाओ मैं आ रहा हूं कि यह जो जंगल है इतना सुनी पान वाली जंगल है दोस्तो इन छोटे बड़े चेक्टानों से आपको संभल कर चलना पड़ेगा दोस्तो अंजनिया जंगल जाने के लिए हमें यहां से लगभग लगभग हजार फीट उपड़ चड़ना पड़ेगा तो चली दोस्तो चलते हैं दोस्तों बताया जाता है कि इस जंगल पर बहुत बड़ा रास चुपा हुआ है तो चलिए हम आपको उपर चड़के बत लाते हैं दोस्तों यह जंगल जाड़ी बुटियों के लिए प्रसिद्ध है जो कि देख सकते हैं दोस्तों पहुंचने वाले हैं कि अरे भाई यह सब्सक्राइब है कि जंगल के उपर आ गया है दोस्तों यहां से अभी हमें अभी और थोड़ा दूरा और जाना पड़ेगा हमारे केमरा में तो आ ही नहीं रहे हैं देख सकते हो दूर सही केमरा के नज़्धिक आने में सर मा रहा है वो कि अरे भाई आप जब भी यहां आते हो साथ में आयेगा कम से कम तीन या चार जने क्योंकि यह जो जंगल है थोड़ा ड्रावना वाली जंगल है यहां भालू आने का चांस रहता है अंजनिया जंगल के उपरी चोटी पर पहुंचते ही आपको सबसे पहले स्यूजी का कंदिर मिलेगा यहां जल अरपड करने के लिए सावन महिने में बहुत भीड रहता है चलिए हम स्यूजी से मिलाते हैं जय भूले बाबा अब चलिए हम आपको चार और कंदिर से रिखाते हैं कुछ चलिए है कि करने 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 को करने करने कर रह दोगंगल जनुजी रहता है कि अबड़ रहता है कि पर गदब के रहा है अब चलिए दोस्तों हम आपको एक रहस्य माई गुफा को दिखाते हैं जिसके लिए हम खास कर आए हैं चलिए नीचे उताते हैं मंदिर के लेप्ट साइड पर यह गुफा है जोस्तों की तीस तरह का सिंदू यहां पर आएगा तो आपको कि यहां का अरे भाई साब मोर कभी हवास तुनाई दे रहा है कि यह लिए चलते हैं दोस्तों कि यह गुफा का प्रवेज़वार और हम इस गुफा के बारे में ज्यादा जानकारी के लिए भाई साब से चर्चा करते हैं फिलहाल अभी बारिस का मौसान चल रहा है कि यहां से अंदर जाना उचित नहीं है कि अंदर सर्फ विच्छी वगेरा भी हो सकता है इसके बारे में बता देना चाहता हूं इसके अंदर जाते ही कुछ दूरी पर तेन पॉधे तलाब और वक्षी है और यह बहुत की बड़ा गुफा है कि अभी भाई साब ने बता है कि इस गुफा के अंदर हम नहीं जा सकते हैं कि अभी बड़सात का मौसम चल रहा है इसके अंदर सर्फ विच्छी भी हो सकता है तो इसके लिए सोरी दोस्तों कि अभी बड़सात का मौसम चल रहा है कि अभी बड़सात का मौसम चल रहा है आप यहां फोटोग्राफिक के लिए आ सकते हूं जो कि बहुत ही अच्छा जगा है एक बार जरूर आईएगा यहां पर छोटे बड़े सभी प्रकार के पत्थरे देखने को मिल रहा है जलिए पुस्सेट जाकर मैं और बताता तो यहां से नहीं पर और बताना चाहिए आप सबस्क्राइब एक दम खाई है दोस्तों यदि आप यहां से एक बार भी किर जाते हो तो बजना इंपोसिबल है में बढ़े सबस्तों त्रुवία तो तो इस अंजनिय जंगल में एक ऐसा विचित में देल चलिए दोस्तो नियुक्त में कुछ सकते हैं और आपको अवास अंधना कर दे जया नियुक्त को देख सकते हूं आधकि इतना बड़ा है है जिस परवार करने से विली घंटी की वास चुनाई देती है, तो चलिए जिस परवार करने से जिस प्रकार की ध्वनी नहीं सुनाई देती है, जैसे कि यही पक्थर जो है, देख लो, आज के ब्लॉग वीडियो आपको थोड़ा सभी पसंद आया होगा, तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब पीजिएगा, और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस्ट कर दिजिएगा, ताकि हम आपके लिए और अच्छे से ब्लॉग भी दो लाते देड़ा